किसान साथियों, मैंने एक वीडियो बनाई थी धान की खेती मेरे साथ, उसका पहला भाग दिखाया था। किसी कारणवश मैं उसका दूसरा भाग नहीं दिखा सका और आज मैं आपको दिखा रहा हूं कि जो मैंने तैयारियां उस धान के लिए बताई थी वो सब मैंने की थी और आज वहीं पर खड़ा हूं, दिखा रहा हूं मेरा धान कैसा होगा। किसान साथियों, आजकल बहुत यूट्यूब पर वीडियो डालते हैं कि ये चीज़ डाल दीजिए और कल्लों से भर जाएगा, इतना डाल दीजिए ऐसे कल्लों से भर जाएगा। मैं इस प्रकार का कोई सजेस्ट नहीं करता और नहीं प्रयोग में लाता हूँ। हाँ, मेरी ये गारंटी है कि मैं धान और गेहूं बिना किसी पेस्टिसाइड के उपयोग के बनाता हूँ और जो मेरी खाद की मात्रा होती है वो जो दूसरे लोग करते हैं उनसे आधी होती है, जो कि फर्टिलाइज़र होता है। ये मैं दो चीज़ें डंके की चोट पर कह सकता हूँ। ये जो मेरा धान है जो लगा हुआ है, ये देखिए, ये सारा ये अट्ठारह है। आप पूरा खेत देखिए, ये मेरा पाँच एकड़ का पूरा जो फील्ड है वहाँ तक ये अट्ठारह है, जो 1509 की पूसा की <clears throat> इम्प्रूव्ड वैरायटी है, यानी अच्छी वैरायटी है 1509 को, जो उसने कमियां थी उनको दूर किया था। ये इलाका राहों का है और आप दूर दूर तक देखेंगे तो चारों तरफ धान ही धान नजर आएंगे। लेकिन इस पूरे इलाके में अकेला मैं ही हूं जिन्होंने अट्ठारह लगाया है, आठ एकड़ में लगाया है मैंने। कुछ गलतियां हुई, चूँकि मैं यहाँ पर नया था, मुझे यहाँ का जो सिस्टम है, मैं तो यही घबरा गया था कि इतना धान कैसे लगेगा। तो यहाँ कॉन्ट्रैक्ट पर लेबर आती है, तो मुझे थोड़ी देर भी हो गई, मेरे हिसाब से पाँच से छः दिन देर से लगी है पौध जो है। जो सही टाइम पे लगी वो बहुत अच्छी है, जो बाद में लगी वो थोड़ी सी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन अच्छी है ये नहीं कह सकते आपके, वो ख़राब है। तो इसमें जो मैंने trichoderma, pseudomonas, mycorrhiza गोबर की खाद में मिलाकर गोबर का खाद भी है वो सब डाला था, उसके अप्रत्याशित परिणाम मिले हैं। इसमें कोई भी दवाई मैंने नहीं डाली कि ये आप कहें कि ये फंगिसाइड प्रयोग किया है या ये दवाई की है। हाँ, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक निरंजन जेल का इसमें स्प्रे कराया था। अब मैं इसमें क्या करूँगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। रही खाद की बात, जब मैंने यहाँ बात किया और मेरे इस संस्थान में जो दूसरे धान लगे हुए हैं उनसे ये पता किया, सबका निचोड़ मैंने ये निकाला कि यहाँ पर प्रति किला एक बैग डीएपी डालते हैं और कम से कम तीन बैग यूरिया के डालते हैं। तो मेरा पहला उद्देश्य था कि इसको कम किया जाए।
चूँकि मैंने अच्छा गोबर का खाद डाला था और भर कर डाला था तो पहला काम मैंने ये किया, ज़मीन ये कमज़ोर थी, बहुत कमज़ोर थी, बहुत अच्छी नहीं थी। तो पहला काम मैंने ये किया कि पंद्रह किलो प्रति किला, जिसे मैं एकड़ कहता हूँ, वो मैंने डीएपी का कम किया। वो आप एक बचत मान सकते हैं। दूसरा मैंने ये किया कि इस धान में एक बैग यूरिया के अलावा मैंने नहीं डाला। जो एक यूरिया का स्प्रे मैंने कराया है, वो दो परसेंट यूरिया का स्प्रे कराया था। अगर आप दो परसेंट यूरिया का स्प्रे करते हैं तो वो आपका लगभग जो है ना आधा कट्टा प्रति एकड़ के बराबर काम करता है। आप एक बार कर कर देख सकते हैं कहीं पर। किसान साथियों, हम ये खाद जितना डालते हैं, क्या ये उतना लगता है और क्यों इतना डालते हैं, हर साल बढ़ाते भी रहते हैं, ये सब मैंने एक बायो फर्टिलाइजर की वीडियो में बताया है। <clears throat> इसमें मैंने जो मेरा ये कम खाद क्यों काम किया, इसमें मैंने एनपीके कंसोर्सिया भी मिलवाया था। बीच में एक बार मैंने एनपीके कंसोर्सिया का छिड़काव कराया था। छिड़काव क्या बोतल में लिया, एक लीटर का बनाया, आधे लीटर की बोतल थी, उसे मैंने आधा लीटर एक एकड़ में पड़ता है, उसको मैंने पानी मिलाया, एक बोतल में करा और ऐसे ही छिड़कवा दिया और फिर पानी चलवा दिया। एक कमी मैंने और देखी है यहाँ पर, जब यूरिया डालते हैं खेत में तो उस टाइम सबके खेतों में पानी भरा हुआ होता है। किसान साथियों, यूरिया को कभी भी खेत में जब पानी भरा हुआ हो नहीं डालना चाहिए। जिस टाइम आप यूरिया खेत में देते हैं उस टाइम आपके खेत में पानी नहीं होना चाहिए या बिल्कुल नाम मात्र का होना चाहिए, और यूरिया डालने के 24 घंटे तक पानी भी नहीं होना चाहिए। अधिक पानी से चूंकि ये बहुत जल्दी लगता है, 48 घंटे में ये पूर्णतः जो है ना, जो नाइट्रोजन है आपके पौधों को मिल जाती है, ज़मीन में घुल जाता है। अगर वो थोड़ी भी रेतीली ज़मीन हुई तो सारा का सारा आपका लीच हो जाएगा और आपके पौधों को जितना आप सोच रहे हैं उतना नहीं मिलेगा। दूसरी चीज़ कि आप यूरिया का एक बार स्प्रे अवश्य करें। तो ये मेरा धान है, जो मैंने किया है वो मैंने बताया है। हाँ, जो लगाने के टाइम था थोड़ा पाँच से छः दिन का लेट हुआ था, मेरी पौध थोड़ी बड़ी हो गई थी, वो एक मेरी कमी रह गई थी, लेकिन फिर भी इतना बुरा भी धान नहीं है। जब इसकी पैदावार होगी कितना निकलेगा मैं तब भी एक वीडियो में आपको बताऊंगा। अब किसान साथियों, हमारे यहाँ एक कहते हैं कि ये गाभा आ गया। आप ये देखिए, ये जो कल्ले देखिए यहाँ पर, ये मोटे होने लगे यहाँ से, और यहाँ पर आते ही आपको पता चल जाएगा कि इसमें बाल बालियां निकलने वाली हैं। तो जब भी 10 दिन में बालियां निकलने वाली होंगी उस टाइम आप अपने सभी खेतों में नहीं पर एक खेत में जो मैं बता रहा हूं वो कर कर देखना।
आप उसमें जीरो जीरो पचास एन पी के जीरो जीरो पचास पाँच ग्राम प्रति लीटर स्टिकर, जो आपका सिलिकॉन स्टिकर होता है, उसे मिलाकर एक स्प्रे अवश्य करें। और इस स्प्रे करने के बाद में आप देखेंगे कि जिस खेत में स्प्रे किया है और जिसमें नहीं किया है, दोनों के दानों में कितना फर्क आएगा। थोड़ा-थोड़ा मेरे साथ चलिए और इस जो फर्टिलाइज़र है इसको कम करिए और पेस्टिसाइड को अवॉइड करिए। मैं जैविक खेती नहीं करता, मैं व्यवहारिक खेती करता हूँ। मेरा जो पूरा ध्यान रहता है वो रहता है ज़मीन के स्वास्थ्य पर। ये जो बाग देख रहे हैं आप पीछे, इसकी भी मैंने वीडियो बनाई है। ये ताइवान पिंक का बाग है और जब मैं यहाँ आया था तीन साल पहले, इसकी जो ऑर्गेनिक कार्बन थी वो पॉइंट टू फोर या टू फाइव के आसपास थी, एग्जैक्ट याद नहीं। इस साल मैंने कराया है, इसकी ऑर्गेनिक कार्बन पॉइंट सिक्स फोर है। और ये खेत यहाँ से इस मेड़ से जो इधर है और इधर है पूरा, इसकी मैंने इकट्ठी कराई थी, इसकी भी पॉइंट सिक्स वन या सिक्स टू आई थी ऑर्गेनिक कार्बन। चूँकि इसमें बाग था वो मैंने हटवा दिया था, बहुत खाद पड़ा हुआ था, इतनी पैदावार नहीं हुई थी। और अब हम इसमें तीन एकड़ इस साल ड्रैगन फ्रूट लगाएंगे। हमारे पास बहुत अच्छा ड्रैगन फ्रूट है और बहुत अच्छी पैदावार हो रही है। एक बार कृपाल सागर में अवश्य आए, आपका स्वागत होगा, आपको अच्छा लगेगा, आपको बहुत सारी जानकारी दी जाएंगी। अगर आप यहाँ पर एक रात रुकना भी चाहते हैं तो उसका भी प्रबंध होगा, इसके लिए कोई भी शुल्क नहीं है। हाँ, मुझे double nine one zero double three six one three eight ये मेरा मोबाइल नंबर है, इस पर मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज ज़रूर करें, पहले कॉल मत करें कि हम आना चाहते हैं, आपको टाइम दिया जाएगा, आपके साथ पूरा समय व्यतीत किया जाएगा, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। और आप अपनी आंखों से देखेंगे कि मैं किसी और की वीडियो नहीं बना रहा हूं, मैं आपको लाखों की आमदनी का कभी सच नहीं बताता कि क्या है, जो होगा वो आपके सामने होगा और उसे दिखाऊंगा। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ मैं विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।